नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। भारतीय जनता पार्टी ने आखिरकार चुनाव नतीजे आने के लगभग पंद्रह दिन बाद इस बात की खोज शुरू की है कि उसकी हार का या मतलब कहें खराब परफॉर्मेंस का कारण क्या है। शुरुआत उत्तर प्रदेश से हुई है। उत्तर प्रदेश में शायद लगभग पचास टीमें जाएंगी जो अठहत्तर लोकसभा सीटों, दो सीटों को छोड़ दिया गया है, वाराणसी जहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जीते हैं और लखनऊ जहां से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जीते हैं। उसके अलावा अठहत्तर लोकसभा सीटों पर जाएंगे और उन अठहत्तर लोकसभा सीटों में भी जो पांच विधानसभा की सीटें आती हैं उन पर भी जाएंगे और लोगों से सवाल पूछेंगे, कार्यकर्ताओं से और लोगों से जो फीडबैक लेंगे उस रिपोर्ट को राज्य के संगठन को देंगे और राज्य का संगठन उसके आधार पर अपनी रिपोर्ट बनाकर केंद्रीय संगठन को देगा। अब पहले बात कर लेते हैं कि क्या सवाल पूछे जाएंगे। मुख्य रूप से पांच सवाल पूछे जाने हैं, और भी सवाल होंगे लेकिन मुख्य रूप से जो है पांच सवाल होंगे। एक, ज़मीन पर कार्यकर्ता कितना सक्रिय था, ध्यान दीजिएगा इस सवाल पर। दूसरा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार की योजनाओं का क्या असर पड़ा। तीसरा, नेताओं के दौरे का अलग-अलग समुदायों पर क्या असर पड़ा। चौथा, इस पर और ध्यान दीजिएगा, बूथ मैनेजमेंट कैसा था। और पांचवा, विपक्ष का भाजपा के खिलाफ विमर्श क्या था। अब ये देखिए, भारतीय जनता पार्टी का दावा है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और सही भी है, उस दावे को कोई चुनौती नहीं दे सकता, इसमें कोई सच्चाई है। लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, जो मैंने अभी दो दिन पहले वीडियो बनाया कि भाजपा के सॉफ्टवेयर में वायरस आ गया है, ये सवाल उसका प्रमाण है। उस बात को प्रमाणित करते हैं कि वायरस सचमुच आ गया है। अब आप देखिए, इन सवालों पर पहले नज़र डालिए, फिर उसके बाद जो होने वाला है, क्या हो सकता है, संभावना की बात कर रहा हूं, उसके बारे में बात करेंगे। सवाल यह है कि ज़मीन पर कार्यकर्ता आपका कितना सक्रिय था, और उसमें एक छठा सवाल मेरा छूट गया था, वो भी जोड़ दूं कि जो जनप्रतिनिधि यानी सांसद थे उनका कितना संपर्क था अपने क्षेत्र के लोगों से और उनसे कितनी नाराज़गी थी।
तो जमीन पर कार्यकर्ता सक्रिय है या नहीं, अगर इसका आकलन चुनाव नतीजे आने के बाद होगा तो पार्टी का संगठन किस तरह से काम कर रहा है इसका अंदाज़ा आप खुद ही लगा सकते हैं। जिस पार्टी को ये रिपोर्ट मंगानी पड़े चुनाव नतीजे आने के बाद कि उसका कार्यकर्ता ज़मीन पर सक्रिय था या नहीं, तो ये नीचे से ऊपर तक पूरे कुएं में भांग मिली हुई है। दूसरा सवाल, जिस पन्ना प्रमुख का इतना ढोल पीटा जाता है, बूथ कमेटी का इतना ढोल पीटा जाता है, बूथ मैनेजमेंट कैसा था? बूथ मैनेजमेंट पूरे चुनाव के दौरान जो भी देखना चाहता था उसको दिखाई दे रहा था कि अच्छा नहीं है, लेकिन माना यह जा रहा था, जो लोग कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी की सीटें बढ़ने वाली हैं, उनमें मैं भी था, मानकर चल रहे थे कि ये सब कमजोरियां जो हैं प्रधानमंत्री मोदी के नाम पर छिप जाएंगी, उनका जो व्यक्तित्व है उसकी आड़ में छिप जाएंगी ये कमजोरियां। इस बार ऐसा नहीं हुआ और उसका नतीजा आपके सामने है। तो दो सवालों पर पहले बात कर लेते हैं, या बल्कि तीन पर। पहला, ज़मीन पर कार्यकर्ता कितना सक्रिय था? अगर इस बात का पता लगाने के लिए एक कमेटी बिठानी पड़े, जांच करानी पड़े चुनाव नतीजे आने के बाद, इसका मतलब कि राज्य का संगठन पूरी तरह से नाकारा है। जिस संगठन के मुखिया को ये पता न हो कि ज़मीन पर उसका कार्यकर्ता सक्रिय है या नहीं, और ये पूरे प्रदेश के स्तर पर हो रही है ये पड़ताल, ऐसा नहीं है किसी एक चुनाव क्षेत्र की बात हो रही है, अस्सी में से अठहत्तर चुनाव क्षेत्रों में ये पड़ताल की जा रही है। और मैं तो कहता हूँ अस्सी के अस्सी में होना चाहिए था। इसकी शुरुआत सिर्फ अगर बनारस की पड़ताल कर ली जाती कि ज़मीन पर कार्यकर्ता सक्रिय था या नहीं, बूथ मैनेजमेंट था या नहीं, उसके अलावा विपक्ष का विमर्श क्या था, ये तीन प्रश्न अगर वाराणसी में पूछे जाते तो आपको पूरे राज्य का खाका आपके सामने आ जाता, तस्वीर आपके सामने आ जाती। लेकिन अच्छी बात है कि सभी चुनाव क्षेत्रों में जा रहे हैं और विधानसभा स्तर तक जा रहे हैं, क्योंकि तीन साल बाद विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और चुनौती कड़ी है और कड़ी होने वाली है। तो ऐसे में विधानसभा स्तर तक अगर ये फीडबैक लिया जा रहा है तो ये तो अच्छी बात है, ये होना ही चाहिए। लेकिन ये सवाल है कब होना चाहिए था। जब आप टिकट बांट रहे थे तब आपको ये ज़रूरत क्यों महसूस नहीं हुई कि ये पता करें कि जो आपका सांसद है उसका जनता से कितना संपर्क है, कितना जनसंपर्क करता है, लोगों में उसकी स्वीकार्यता कितनी है, उसकी लोकप्रियता कितनी है या वो कितना अलोकप्रिय है।
ये जांच कर ही तो टिकट दिया जाना चाहिए था। तो आपने टिकट दे दिया बिना इसकी पड़ताल किए। इस नई पड़ताल का यही मतलब है कि आपने जब टिकट बंटवारा किया तो आपको मालूम नहीं था कि आपका सांसद और आपका जो उम्मीदवार है, जो पिछली बार चुनाव नहीं लड़ा था और इस बार चुनाव लड़ रहा है, उसके बारे में जनता की क्या राय है ये आपको पता नहीं था। और इस राय को आपने अपने संगठन के जरिए भी पता करने की ज़रूरत नहीं समझी। दूसरा, बूथ मैनेजमेंट। भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी ताकत बूथ मैनेजमेंट की है और मैं दो तीन बार बोल चुका हूं, आज फिर इस बात को दोहरा रहा हूं, उसकी ज़रूरत है। वर्तमान केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जब 2013 में भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश के प्रभारी होकर आए थे राष्ट्रीय महामंत्री के रूप में, तो उन्होंने पहली ही बैठक में, सभी वरिष्ठ नेताओं की बैठक थी, उसमें कहा था कि आप में से किसी को सीट नहीं जितानी है, आप लोग ये बताइए कि कितने बूथ जिता सकते हैं। वहाँ से उन्होंने शुरुआत की थी। तेरह की बात है, आज 2024 में है, ग्यारह साल बाद ये पता करने की ज़रूरत पड़ रही है चुनाव नतीजे आने के बाद कि बूथ मैनेजमेंट कैसा था। तो इन 11 सालों में बूथ मैनेजमेंट कमेटी या बूथ मैनेजमेंट का जो सिस्टम है, उसको संगठन ने, जो स्थानीय संगठन यानी राज्य संगठन से लेकर जिला और मंडल स्तर तक का संगठन है, उसने किस तरह का काम किया, इसका रिव्यू हुआ ही नहीं। इसका मतलब है इसका पीरियोडिकल रिव्यू हुआ ही नहीं। ये मान लिया गया कि हमने एक बार कमेटी बना दी और एक बार उसको बनाने से हमको सफलता मिल गई और एक बार नहीं चार चार बार मिल गई। ये जांचने की ज़रूरत नहीं महसूस हुई कि ये सफलता उस बूथ मैनेजमेंट कमेटी की सक्रियता से मिली, आपके कार्यकर्ता की सक्रियता से मिली, आपके जनप्रतिनिधि की लोकप्रियता से मिली या दूसरे कारण थे। आज भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी या कहें देश का सबसे बड़ा पॉलिटिकल ब्रांड है। माइनस नरेंद्र मोदी भारतीय जनता पार्टी बहुत नीचे चली जाएगी। आज भी ये सही है कि इस चुनाव में वो जो वोट लाते थे उसमें कमी आई है, लेकिन उसकी बात फिर किसी दिन करेंगे। आज बात हो रही है उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश में ये काम दिया गया है पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को कि जो टीमें जाएंगी उनको निर्देशित करेंगे, उनको समझाएंगे कि क्या पूछना है, कैसे फीडबैक लेना है, और वो फीडबैक आएगा स्टेट पार्टी के पास, जो राज्य का अध्यक्ष है और उनकी जो टीम है उसके पास। उस फीडबैक के आधार पर वो अपनी एक रिपोर्ट तैयार करेंगे और केंद्र को भेजेंगे। मेरा कहना है कि गुनहगारों को आपने जज बना दिया है।
जो लोग इसके लिए जिम्मेदार हैं वही बताएंगे कि कमी क्या थी। वो क्यों बताएंगे? वो अपनी गर्दन अपने आप से अपनी गर्दन में फंदा क्यों डालेंगे? वो क्यों ये बताएंगे कि संगठन की कमजोरी थी? आप देखते रहिए, जिस तरह के लोगों को सौंपा गया है ये काम, सबसे पहले उनकी जिम्मेदारी तय की जानी चाहिए थी, उनकी जवाबदेही तय की जानी चाहिए थी कि वो कर क्या रहे थे। एकमात्र सवाल जो मैं कहता हूं पूछा जाना चाहिए था, बाकी सब सवालों को छोड़ दीजिए, कि आपको ज़मीन पर मतदाता मन बदल रहा है, दलित समुदाय और कुछ मात्रा में अति पिछड़ा समुदाय अपना वोट आपके विरोधी को देने जा रहा है जो लगातार चार चुनाव से आपके साथ था। ये बहुत बड़ा शिफ्ट था, एक तरह से कहें तो टेक्टोनिक शिफ्ट था। और इसका अंदाज़ा अगर जिस संगठन को नहीं लगा, वो संगठन नाकारा है। सबसे पहले इसकी घोषणा होनी चाहिए। जिन लोगों की जवाबदेही तय होनी चाहिए उन्हीं से कहा गया है कि आप पता लगाइए गुनहगार कौन है। तो गुनहगार से अगर आप कहेंगे कि पता लगाओ कि गुनहगार कौन है, तो जाहिर है वो अपने को तो उसमें शामिल नहीं करेगा। तो आप कभी सही नतीजे पर नहीं पहुंचेंगे क्योंकि सही फीडबैक नहीं मिलेगा। अच्छा होता कि इस काम के लिए दूसरे राज्यों के नेताओं को बुलाकर ये जिम्मेदारी सौंपी जाती। मुझे याद आ रहा है तेलंगाना का। तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी ने सभी विधानसभा क्षेत्रों में उत्तर प्रदेश और दूसरे राज्यों से विधायकों को भेजा विधानसभा क्षेत्रों में फीडबैक लेने के लिए। दो सवाल लोगों ने पूछे थे। एक, बंडी संजय को क्यों हटा दिया गया प्रदेश अध्यक्ष पद से, और दूसरा, के कविता को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। इन दोनों सवालों का जवाब पार्टी ने नहीं दिया। पार्टी के पास इसका कोई जवाब था नहीं या वो देना नहीं चाहती थी, मुझे नहीं मालूम। लेकिन उसका नतीजा ये हुआ कि तेलंगाना जहां लग रहा था, बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा था, विधानसभा में सीधी लड़ाई भाजपा और भारत राष्ट्र समिति के बीच में, बीआरएस यानी के चंद्रशेखर राव की जो पार्टी है उसके बीच होगी, वो स्थिति बदल गई और बंडी संजय कुमार को हटाने से भाजपा का कार्यकर्ता निरुत्साहित हो गया। उसको लगा कि एक एग्रेसिव नेता मिला था और एक ऐसे समुदाय से वो नेता था जिसकी पिछड़ों में आबादी सबसे ज़्यादा है, उसके बावजूद और युवा नेता है, आप उसकी प्रतिभा को जानते हैं, फिर भी उसको हटा दिया गया। क्यों हटाया गया ये बताया नहीं गया।
और ये बताया नहीं गया, ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मीडिया को क्यों नहीं बताया गया, मैं कह रहा हूँ कि आपने अपने कार्यकर्ताओं को नहीं बताया, उनको कन्विंस नहीं कर पाए आप कि क्यों हटाया गया और के कविता की गिरफ्तारी उस समय क्यों नहीं हुई। ये परसेप्शन क्यों बनने दिया कि बीआरएस यानी के चंद्रशेखर राव और bjp आपस में मिले हुए हैं, ये परसेप्शन बना। उस पर जो है कर्नाटक विधानसभा का चुनाव कांग्रेस ने जीता, मुस्लिम समुदाय पूरा जो है कांग्रेस के साथ चला गया, जेडीएस को जो वोट मिलता था वो भी चला गया। उसका जो है इफेक्ट हुआ तेलंगाना में, और तेलंगाना में केवल मुस्लिम समाज के उधर जाने से ये रिजल्ट नहीं आया, बल्कि उसके अलावा जो भारतीय जनता पार्टी का समर्थक था उसको भी लगा कि के चंद्रशेखर राव को अगर हमें हटाना है तो भाजपा के साथ जाने से फायदा नहीं है, क्योंकि पता नहीं है कि ये मिले हुए हैं या नहीं मिले हुए। ये जब अपने सबसे प्रभावशाली नेता को चुनाव से ऐन पहले हटा देते हैं तो इसके पीछे मंशा क्या है, सोच क्या है, रणनीति क्या है, इसके बारे में भाजपा अपने समर्थकों को, कार्यकर्ताओं को कोई भी संतोषजनक जवाब देने में असफल रही। तो वही उत्तर प्रदेश का होने जा रहा है। उत्तर प्रदेश में अगर बाहर दूसरे राज्य के लोगों को बुलाकर ये सर्वे कराया जाता, ये फीडबैक लिया जाता, क्योंकि जिन लोगों को आपने जिम्मेदारी सौंपी है उनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, वो चाहेंगे कि यथास्थिति बनी रहे, वो हर सवाल के जवाब में ऐसी रिपोर्ट भेजेंगे जिससे उनके अलावा सब जिम्मेदार हैं। तो ये हमारे अलावा सब जिम्मेदार हैं का ये जो फॉर्मूला है, इससे आप कभी सही निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सकते। तो इस पूरी एक्सरसाइज का कोई प्रभावशाली या प्रभावी जो है वो हल निकलेगा, कोई सही फीडबैक मिलेगा, इसकी उम्मीद बहुत कम है। तो ये सिर्फ एक एक्सरसाइज हो रही है, कहने के लिए एक एक्सरसाइज हो रही है कि हमने रिव्यू किया अपनी परफॉर्मेंस के गिरने के कारणों का। जो रिपोर्ट जाएगी, मैं अभी से कह रहा हूं, आप मानकर चलिए कि उससे कुछ ज़्यादा ऐसा नहीं निकलने वाला जिससे पार्टी कोर्स करेक्शन कर सके। पार्टी को इस समय कोर्स करेक्शन की ज़रूरत है। फिर दोहरा रहा हूं, उन्नीस सौ चौरासी जैसा जो उन्नीस सौ छियासी में किया गया था। उन्नीस सौ चौरासी के नतीजे आने के बाद हालांकि समय लगा, बड़ा परिवर्तन था, विचारधारा बदल दी पार्टी ने, गांधीवादी समाजवाद से एकात्म मानववाद पर आ गई पार्टी। उसके अलावा संगठन में प्रदेश स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक बदलाव किया गया। लेकिन इस बार हो सकता है ऐसा हो, लेकिन अभी होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अभी जो दिख रहा है कि जो लोग जिम्मेदार हैं, जो जवाबदेही जिनकी तय होनी चाहिए थी, उनको पुरस्कृत किया जा रहा है। राज्य में भी ऐसा ही होगा क्या?
राज्य का संगठन, फिर कह रहा हूं, पूरी तरह से नाकारा साबित हुआ है इस चुनाव में, और ये इसके संकेत 2022 के विधानसभा चुनाव में मिलना शुरू हो गए थे। उस समय पार्टी जागी नहीं। क्यों? क्योंकि जीत गई थी, सरकार बन गई थी, तो इसलिए लगा कि सब कुछ ठीक है। जो आलोचक बोल रहे हैं, जो विरोधी बोल रहे हैं, जो लोग इसमें कमी निकाल रहे हैं, वो दरअसल हमारे विरोधी हैं, हमारे खिलाफ हैं, इसलिए ऐसी बात कर रहे हैं। उनका कोई वेस्टेड इंटरेस्ट होगा इसलिए बोल रहे हैं। तो 2022 में सबक नहीं सीखा आपने। 2024 के नतीजे के बाद उम्मीद थी कि आप बड़ा सबक सीखेंगे और गंभीर प्रयास होगा बदलाव का, कोर्स करेक्शन का। वो कम से कम जिस तरह से इस कमेटी को बनाया गया है उसके जरिए तो आपको सही फीडबैक नहीं मिलने वाला है। फीडबैक मिलेगा, कुछ मामले में थोड़ा सही भी मिलेगा। विपक्ष का कौन सा विमर्श जो है चला, जब वो चला और चला एक दिन में तो चला नहीं है, तो संगठन के पास इसका फीडबैक क्यों नहीं आया? उसने अपने राष्ट्रीय नेताओं को क्यों नहीं बताया कि विपक्ष का ये विमर्श चल रहा है और इसके लिए हमको ये इसकी काट के लिए ये करना चाहिए, या राज्य संगठन ने वो कदम क्यों नहीं उठाए? तो राज्य संगठन को ये जिम्मेदारी देने का मतलब है, फिर कह रहा हूं कि जो गुनहगार नज़र आ रहा है उसी को आपने जजमेंट की कुर्सी पर बिठा दिया है और उसका क्या नतीजा होगा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।